नमस्कार, मैं doctor Mosmee Meena, assistant professor, department of zoology. आज हम major areas of biotechnology part second के बारे में स्टडी करेंगे। यह topic BSc part first, paper second और यूनिट फिफ्थ का है। अब हम यहाँ पर मेजर एरियाज ऑफ बायोटेक्नोलॉजी जैव प्रौद्योगिकी तकनीकी के प्रमुख क्षेत्रों के बारे में देखेंगे कि इसके मेन एरियाज कौन-कौन से हैं। तो हाफ की स्टडीज हमने पहले की थी और हाफ जो शेष बचे हुए हैं उनकी आज करेंगे। फर्स्ट है बायोफ्यूल्स या जैव ईंधन, सेकंड है एंजाइम्स और थर्ड है फर्मेंटेशन या किण्वन और फोर्थ लास्ट है प्रोसेस इंजीनियरिंग या प्रक्रम अभियांत्रिकी। अब हम यहाँ पर बायोफ्यूल्स या जैव ईंधन के बारे में देखेंगे। तो जैव ईंधन से बायोएनर्जी गेन करते हैं और ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म से हाइड्रोजन, इथेनॉल और मिथेनॉल इन और वो बायोगैस इन सभी से गेन करते हैं। तो फर्स्ट जनरेशन बायोफ्यूल्स या कॉर्न, इथेनॉल और बायोडीजल ये सब फूड क्रॉप्स से बनते हैं, जैसे कि सीरियल्स, शुगर क्रॉप्स और ऑयल सीड्स। और ये सभी जो लिग्नो सेलुलोसिस के ये फीड स्टॉक्स हैं, इसमें वुडी बायोमास और वुड वेस्टर्स इन सबको इंक्लूड किया गया है। और क्रॉप में रेडियूज है वो एनर्जी क्रॉप्स जैसे कि चार्जर्स और म्यूनसिपल वेस्टेज और एल्गी, इन सभी को बायोफ्यूल्स के अंतर्गत लिया गया है। यहाँ हम देखते हैं कि एल्कोहल बायोफ्यूल्स किससे बनता है। तो जाइमोनाज मोबिलिस में प्लांट शुगर का फर्मेंटेशन कर और ये अल्कोहल प्रोडक्ट करने वाला है। ईस्ट की कंपैरिजन में डबल कैपेसिटी पाई जाती है। ऐसे ही थर्मो एरेनोबैक्टर इथेनॉलिकस ये इसका उपयोग भी कार्बोहाइड्रेट से इथेनॉल प्राप्त करने के लिए किया जाता है। और जो मीथेन है, मीथेन प्रोडक्ट है, उसको जो बैक्टीरिया है वो बायोगैस का प्रोडक्शन करती है। और यह जो क्रिया होती है वो बेस्ट मटेरियल्स पर क्लोस्ट्रीडियम बैक्टीराइट्स और सेलोनोमोनेस और इसके अलावा बूटाइरो विब्रियो बैक्टीरिया द्वारा भी ये क्रिया कराई जाती है। और जितने भी जो बायो मास हैं उन पर माइक्रो ऑर्गेनिज्म्स की रिएक्शन द्वारा एल्कोहल और बायोगैस की रिकवरी की जा सकती है। इसी प्रकार हाइड्रोजन एक तरह से एक बेस्ट फ्यूल है। और ये हाइड्रोजन किससे प्राप्त किया जाता है? ये एल्गी स्केनोडस्मस और क्लोरेला, स्केनोडमस और क्लोरेला, इनसे फोटोसिंथेसिस की रिएक्शन के द्वारा इस गैस का प्रोडक्शन करते हैं। इसी प्रकार हम देखेंगे कि साइनोबैक्टीरिया जो कि मॉलिक्यूलर हाइड्रोजन का फॉर्मेशन करते हैं और ये रिएक्शन होती है वो किसके द्वारा होती है? हाइड्रोजनेज एंजाइम द्वारा होती है और इसमें ऑक्सीजन की कम मात्रा में ये क्रिया होती है। इसी प्रकार जो थर्मो एनारोबिक्स ब्रोकी ये एक बैक्टीरिया है, इसकी रिएक्शन के लिए हाइड्रोजनेज और फेरोडॉक्सिन पाए जाते हैं, इनके द्वारा ये रिएक्शन कराई जाती है। और क्लोस्ट्रोडियम सेलोबायोपोरम इसकी जो रिएक्शन होती है वो सेलुलोज पर होती है और सेलुलोज पर ये रिएक्शन करके हाइड्रोजन का फॉर्मेशन करते हैं। तो इस प्रकार हमने यहाँ देखा कि बायोफ्यूल्स के अंतर्गत हाइड्रोजन, इथेनॉल और मिथेनॉल इन सभी का प्रोडक्शन किस प्रकार से एंजाइम रिएक्शन जैसे बैक्टीरिया वगैरह इन सभी से हुआ। Major areas of BioTechnology के अंतर्गत एंजाइम्स या किण्वन के बारे में देखेंगे कि एंजाइम्स की क्या रोल होते हैं बायोटेक्नोलॉजी के अंतर्गत। तो यहाँ पर हमने देखा कि कई एनिमल्स जैसे माइक्रो ऑर्गेनिज्म द्वारा अनेक जो रिएक्शंस होती हैं वो एंजाइम द्वारा ही की जाती है। तो इसमें बायोलॉजिकल कैटलिस्ट होते हैं और इनको बायो कैटलिस्ट भी कहते हैं, जो कि बायोकेमिकल रिएक्शन में स्पीड अप करते हैं और ये सभी लिविंग ऑर्गेनिज्म में पाई जाती हैं। तो यहाँ हमने देखा है कि जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म द्वारा हैं उनके द्वारा कई जो एंजाइम्स होते हैं वो उनका प्रोडक्शन किया जाता है और उनके जो प्रोडक्ट होते हैं उनसे ही प्राप्त किए जाते हैं। तो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है उनमें मेटाबॉलिक रिएक्शन के द्वारा ही ये सारी रिएक्शंस की जाती हैं। तो यहाँ पर हम कुछ एंजाइम्स के बारे में देखेंगे और उन एंजाइम्स को किस पे और उसके द्वारा कौन से प्रोडक्ट उत्पन्न किए जाते हैं इसके बारे में हम देखेंगे। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि कौन-कौन से एंजाइम्स हैं और उनके सोर्स क्या है और उनकी रिएक्शंस क्या होती है, उनके द्वारा प्रोडक्ट कौन से होते हैं। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर हम देखते हैं कि अल्फा एमाइलेज होता है, वो बेसिलस सोर्स होता है उसका, और इसकी रिएक्शन होती है स्टार्च वाटर हाइड्रोलिसिस। और इसके द्वारा क्या होता है कि जो स्टार्च है उसको ग्लूकोज में और फूड के उद्योग में चेंज करना होता है। इसी प्रकार प्रोटीएजेज होता है, वो इसका सोर्स है एसरिकिया, और वो क्या करता है, प्रोटीन हाइड्रोलिसिस करता है। और ये कहाँ काम आता है, ये लॉन्ड्री जो इंडस्ट्री इंडस्ट्री होती है, उद्योग होते हैं, लॉन्ड्री उद्योग में काम आता है। इस प्रकार जो पेनिसिलिन एमाइलेज है वो भी एस्चेरिचिया में काम करता है, और इससे बेंजाइल बेंजिलिन बेंजाइल क्लीवेज की रिएक्शंस होती हैं, और इसके द्वारा कैंसर के ट्रीटमेंट में भी काम किया जाता है। इसी प्रकार कई सारे ऐसे एंजाइम्स हैं जिनके बारे में हम देखते हैं कि उनके रिएक्शन से कौन-कौन से प्रोडक्ट या उनके यूजेज क्या है। तो इनके अलावा अमीनो एसिलेज जो है वो एस्परजिलस पर इसका सोर्स है, और ये एसिलेटेड अल्फा अमीनो एसिड्स का हाइड्रोलिसिस करता है, और इस हाइड्रोलिसिस से रेसमिक जो मिक्सचर होता है उसका भी विश्लेषण हो जाता है। और ग्लूकोज ऑक्सीडेज होता है वो स्ट्रेप्टोमाइसेज सोर्स पर काम करता है, और इससे ग्लूकोज का ऑक्सीडेशन होता है। इससे ब्लड में ग्लूकोज की जो जांच होती है वो इसके द्वारा की जाती है। तो ऐसे देखा कि हमने कई एंजाइम्स हैं उनसे जो सोर्स के साथ रिएक्शन कराई जाती है तो उनसे क्या-क्या यूजेज हैं उन सभी के बारे में हमने यहाँ देखा। अब हम यहाँ पर इस डायग्राम के द्वारा फर्मेंटेशन के बारे में देखेंगे कि किण्वन क्या होता है। तो ये मेजर एरियाज ऑफ BioTechnology अंतर्गत एक मेन टॉपिक के रूप में आता है फर्मेंटेशन। तो यहाँ हमने देखा है कि सूक्ष्म जीव या माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं उनमें फर्मेंटेशन की जो रिएक्शन होती है वो स्पेशली कुछ स्पेसिफिक एंजाइम्स की सहायता से होती है, और इनकी जो रिएक्शंस होती हैं उनके द्वारा कई प्रकार के एसिड्स, एंजाइम, अल्कोहल, एंटीबॉडीज और स्पेसिफिक टिश्यूज, टेक्निकल्स और मेडिसिन्स, इसके अलावा विटामिन्स, टॉक्सिन्स और बायोपेस्टिसाइड, ये सभी जो कॉम्प्लेक्स मटेरियल्स होते हैं इनका सिंथेसिस फर्मेंटेशन रिएक्शन द्वारा ही किया जाता है। तो ये जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म द्वारा जो रिएक्शंस कराई जाती हैं ये एक सेल के अंदर ही की जाती है, और इन सेल्स को इंडस्ट्रीज में बड़े जो बर्तन होते हैं जिन्हें फर्मेंटर कहते हैं, उनमें कराई जाती है। और ये फर्मेंटर काफ़ी बड़े होते हैं साइज़ में। इनमें माइक्रो ऑर्गेनिज्म द्वारा जो जो मेन टेम्परेचर होता है उसमें पीएच और ऑक्सीजन वे सबस्ट्रेट की हायर कंसंट्रेशन से की उपस्थिति में ही फर्मेंटेशन रिएक्शन होती है। इस डायग्राम में हम देख रहे हैं कि जैसे कि फर्मेंटेशन की जो रिएक्शन होती है उसके लिए जो अपर साइड में दिखाई दे रहा है रॉ मटेरियल्स सेलेक्ट किया जाता है। इसे स्टरलाइज मीडियम में डिजायर्ड माइक्रो ऑर्गेनिज्म के साथ भी मिक्स किया जाता है। और इसमें जो फर्मेंटेटर में जो फर्मेंटेशन की रिएक्शन है वो एक कांस्टेंट समय तक ही होने दी जाती है और उससे बाद में इससे जो प्रोडक्ट है वो हम प्राप्त कर लिया जाता है। और यह प्रोडक्ट है वो प्राइमरी या सेकेंडरी उपापचयित जो मटेरियल्स हैं उनमें एंजाइम, प्रोटीन, कैप्सूल, पॉलीसेकेराइड और सिंगल सेल प्रोटीन्स, इसके अलावा एंटीबायोटिक मटेरियल्स, एल्कोहल और टॉक्सिन्स भी प्राप्त होते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे देखते हैं कि फॉर्मिक एसिड होते हैं, वो केमिकल होते हैं, वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म सोर्स है, वो है एस्परजिलस। इसका जो यूजेज है वो है जैसे क्लॉथ इंडस्ट्री, स्किन ट्रीटमेंट में या इलेक्ट्रोप्लेटिंग जो कि रबर इंडस्ट्रीज में काम आता है। इसी प्रकार इथेनॉल है, इथेनॉल को सैकरोमाइसिस ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म है। इसके द्वारा जो औद्योगिक सॉल्वेंट हैं जैसे एस्टर, ईथर, इनके लिए भी ये इम्पोर्टेंट केमिकल का कार्य करता है। इसी प्रकार ऑक्जेलिक एसिड है वो एस्परजिलस, एस्परजिलस कहाँ का क्या उपयोग होता है, वो जो छपाई, रंगाई और जो वॉशिंग, इन सभी में ये एक आवश्यक फैक्टर के रूप में काम करता है। तो ऐसे जो केमिकल्स है वो कौन-कौन से ऑर्गेनिज्म द्वारा, माइक्रो ऑर्गेनिज्म द्वारा और उनके यूजेज क्या है, इन सभी के बारे में हमने देखा। ये सब फर्मेंटेशन रिएक्शन द्वारा ही होता है। अब हम देखते हैं प्रोसेस ऑफ इंजीनियरिंग या प्रक्रम अभियांत्रिकी क्या होता है। तो ये भी बायोटेक्नोलॉजी के अंतर्गत मेजर एरियाज के रूप में आता है। तो बायोटेक्नोलॉजी का यह जो एरिया है वो कई इम्पोर्टेंट रिएक्शंस के लिए आवश्यक होता है, जैसे कि उद्योग से निकले हुए जो वाटर, सीवेज वाटर या वेस्ट वाटर, इन सभी का ट्रीटमेंट, रिसाइकलिंग के लिए बायोटेक्नोलॉजी का उपयोग किया जाता है। तो यहाँ पर हम इस डायग्राम द्वारा देखेंगे कि इसमें कौन सा माइक्रो ऑर्गेनिज्म है और वो कैसे कार्य करता है। पर हम प्रोसेस ऑफ इंजीनियरिंग के अंतर्गत आनंदो चक्रवर्ती द्वारा जो स्यूडोमोनास सुपरबग है उसको किस प्रकार बनाया गया है। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि स्यूडोमोनास पुटिडा एक बैक्टीरिया, उसको रिकॉम्बिनेंट टेक्निक द्वारा ही डेवलप किया गया और इसे सुपरबग का नाम भी दिया गया। यह नेप्थलीन, जाइलिन, एल्केन्स और कपूर का निम्नीकरण करने की कैपेसिटी रखता है। तो इससे क्या होता है कि जो वाटर है उसको प्रदूषित होने से भी ये बचाता है। और माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो होते हैं कि वो डोमेस्टिक जो वेस्ट होता है और ऐसे प्लांट्स और एनिमल्स की जो डेड बॉडी का रिन्यूएबल या निम्नीकरण कर उसे दोबारा से रिसाइकलिंग की क्रिया में भी ये हेल्प करता है। इसके द्वारा बायोटेक्नोलॉजी द्वारा एनवायरनमेंट के जो फैक्टर्स हैं उनका नवीनीकरण करके ये पुनर्चक्रण की क्रियाओं में भी काफ़ी इम्पोर्टेंट रहता है। यहाँ पर हमने इस डायग्राम में देखा कि जो सुपरमोनास या सुपरबग बैक्टीरिया वो रिकॉम्बिनेंट टेक्निक द्वारा ही डेवलप किया और इसने नेप्थलीन, जाइलिन या ऑक्टेन्स और कपूर इन सभी का ये निम्नीकरण करने की कैपेसिटी रखता है और इससे ये जल को प्रदूषित होने से भी बचाता है। तो इस प्रोसेस ऑफ इंजीनियरिंग टेक्निक का जो उपयोग है वो सी एज पर जैसे ऑयल या ग्रीस ये फैल जाता है और ये एनवायरनमेंट को प्रदूषित करते हैं। और इनके द्वारा क्या होता है कि ये जो जितने भी वाटर एनिमल्स हैं उनका लाइफ भी कठिन हो जाती है और इनकी जो आवासीय यूनिट होती है उनको ये नष्ट कर देते हैं। तो वहाँ रहने वाले लोगों को अनेक प्रॉब्लम्स होती है और इस प्रदूषण को समाप्त करने के लिए माइक्रो ऑर्गेनिज्म द्वारा अपघटन क्रियाओं की सहारा लिया जाता है, जो कि पेट्रोलियम जो मटेरियल्स होते हैं उनको फैलने से और पॉल्यूशन को रोकने के लिए माइक्रो ऑर्गेनिज्म का उपयोग किया जाता है। अब हम देखेंगे फ्यूचर प्रॉस्पेक्ट्स ऑफ बायोटेक्नोलॉजी या जैव तकनीकी की भविष्य की क्या संभावना है। तो यहाँ देखा कि स्कोप ऑफ बायोटेक्नोलॉजी के अंतर्गत इसके अंदर देखा कि डाइवर्स साइंसेस के रूप में इम्यूनोलॉजी या प्रतिरक्षा के रूप, वायरोलॉजी और अदर सब्जेक्ट के रूप में यहाँ पे हेल्थ, एग्रीकल्चर, सेल बायोलॉजी, इसके अलावा प्लांट फिजियोलॉजी और सीड टेक्नोलॉजी, इन सभी के बारे में बायोटेक्नोलॉजी के अंतर्गत ही देखा गया। और जो बायो बायोटेक्नोलॉजिस्ट हैं उनका मॉडिफाइड या मैनिपुलेट वो है वो लिविंग ऑर्गेनिज्म का लेबोरेटरीज में न्यू प्रोडक्ट्स का डेवलप करना, ये सभी फ्यूचर प्रोडक्ट्स ऑफ बायोटेक्नोलॉजी के अंतर्गत आता है। इसके अलावा कई और दूसरी वो भी हैं एंटीबॉडीज, इनके अलावा मेडिसिन्स या औषधियाँ, एंजाइम्स और स्वीटनर्स या मिठास युक्त जो मटेरियल्स होते हैं वो, और ऑयल इंडस्ट्रीज़ या तेल उद्योग, और आर्टिफिशियल फ्लेवर प्रोड्यूसिंग सब्सटेंस, कृत्रिम सुगंधित पदार्थ बनते हैं उनके बारे में, और सिंगल सेल प्रोटीन या एक कोशिकीय प्रोटीन, इसके अलावा बायो इंसेक्टिसाइड या जैव कीटनाशक और recovery of metal and petroleum. इन सब के अलावा स्कोप के रूप में हम एनर्जी सोर्सेज या ऊर्जा के जो स्रोत कौन कौन से हैं, वैक्सीन्स या टीके, इसके अलावा मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज या एक क्लोनीय प्रतिरक्षी और डीएनए रिकॉम्बिनेंट, इन सब के साथ साथ प्रोटोप्लास्ट फ्यूजन या प्रोटोप्लास्ट सेल लाइन, बायोटेक्नोलॉजी और एग्रीकल्चर और बायोमास या जैव भार और जीन थेरेपी या जीन उपचार, इसी प्रकार पॉल्यूशन कंट्रोल और इसके साथ साथ ट्रांसजेनिक एनिमल, इन सभी को बायोटेक्नोलॉजी के अंतर्गत फ्यूचर प्रोस्पेक्टस के रूप में हम देखते हैं। सभी को धन्यवाद। इस प्रकार आज का हमारा topic major areas of biotechnology part second भी कंप्लीट हो चुका है।